अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ strawberry jam. Strawberry jam आप घर में ही बना सकते हैं बहुत आसान तरीके से। इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। इसके लिए आपने सबसे पहले फ्रेश Strawberries ले लेनी है और इसे अच्छी तरीके इसे हमने फिर वॉश कर लेना है और इसके जितने भी लीव्स हैं हमने इसे हटा लेना है। फिर हमने इसके अंदर चीनी ऐड कर देनी है। चीनी चीनी डालने के बाद हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि चीनी अच्छी तरीके से Strawberries पर कोट हो जाए और हमने फिर इसे मिक्स करके थोड़ी देर के लिए रख देना है। जब आप इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, एक दो घंटे के बाद जब आप देखेंगे तो इस तरह इसका चीनी का शीरा ख़ुद ब खुद आ जाएगा। इस तरह आप देख सकते हैं कितना लिक्विड फॉर्म में ये आ चुका है। जब ये इस कंसिस्टेंसी का हो जाए फिर हमने इसे एक सॉस पैन में डालना है और इसे हल्की आंच पे पकाने के लिए रख देना है। जब हम इसे पकाने रखेंगे तो इसकी शुगर और मेल्ट होगी। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पानी की तरह लिक्विड हो जाएगा। हमने इसमें पानी का एक ड्रॉप भी इस्तेमाल नहीं करना, जिसमें जो भी पानी है वो इसका Strawberries का और शुगर का है। अब इसे हमने अच्छे तरीके से पका लेना है और इसमें चमचे को चलाते रहना है, वरना ये नीचे से जलना शुरू हो जाती है। अब आप इसे देख सकते हैं, इसे थोड़ी थोड़ी देर बाद चमचा चलाते रहें, इसमें बबल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, ये पकना शुरू हो जाएगी। इसको पकने में तकरीबन 20 से 25 मिनट लगते हैं, लेकिन इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है, बिल्कुल बाज़ार जैसा होता है। और सबसे ज़्यादा जब आप इसे घर में बनाएंगे तो साफ़ सुथरे तरीके से बनाएंगे तो ये हमारे लिए सबसे बेस्ट Recipe होती है कि जो हम ख़ुद से बनाएं। अब आप इसमें देख सकते हैं ये इस तरह पकना स्टार्ट हो जाएगी और इसमें इस तरह बबल्स आने शुरू हो जाएंगे। इसमें चमचा चलाते रहना है। अब ये थोड़ा सा थिकनेस पे आता जा रहा है। अब इसका चेक करने का तरीका ये है कि जब हम इसमें फोक डालेंगे तो ये इसके होल्स के अंदर सही तरीके से रुक जाता है। जब अगर इसका मतलब ये है कि अगर ये इसमें से आ, इसके अंदर जैसे जब हम इसमें फोक डालेंगे, अगर इसके होल्स में ये ना रुके तो इसका मकसद ये होता है कि हमने अभी इसे और पकाना है। फिर जब ये इस तरह गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाए तो फिर हमने हैंड बीटर से इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है, मैश हो जाए ताकि Strawberries, ताकि ऐसी कंसिस्टेंसी में आ जाए। Strawberries बिल्कुल मैश नहीं करनी है, थोड़ी मोटी मोटी भी नज़र आनी चाहिए। अब आप इसमें देख सकते हैं ये इस तरह इसके होल्स के अंदर रुक गया है। अब इसमें से ये ड्रॉप हो नहीं रहा है।
इसके तीनों होल्स के अंदर इस तरह रुकना चाहिए। इसका मकसद ये है कि हमारा jam रेडी है। हमने इसका चूल्हा अब लेमन जूस डालने के बाद मिक्स करके बंद कर देना है। लेमन जूस डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करें और बस फ़ौरन चूल्हे को बंद कर दें। इसको एक दफ़ा और आप चेक कर लें, ये इस तरह होना चाहिए। अब हम जब इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे तो ये ख़ुद ब खुद और थिक हो जाएगा। जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए फिर हमने इसे किसी भी जार में सेव कर लेना है। ये फ्रिज में एक महीने तक भी ख़राब नहीं होता है, सही रहता है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। इसे ब्रेड स्लाइस पे लगाएं, आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लें, इसकी थिकनेस कितना ज़बरदस्त रेडी हुआ है ये। इसका टेक्सचर, इसका टेस्ट बिल्कुल बाज़ार जैसा होता है। और जब घर में साफ़ सुथरा बनता है तो उसका जायका भी डिफरेंट होता है। ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।